शार्ट सर्किट से एसडीओ कार्यालय में लगी आग, दस्तावेज जले। निचलौल विद्युत वितरण उपखंड कार्यालय निचलौल में शार्ट सर्किट से बीती रात आग लग गई, जिसमें कार्यालय में रखे सामान व जरूरी दस्तावेज जलकर राख हो गए। जहां उनके कमरे से धुआं निकलता देख बगल के लोगों ने इसकी सूचना विद्युत कर्मियों को दी, जिसके बाद उच्च अधिकारियों को जानकारी दी गई, जिसके बाद कमरे को खोला गया। विद्युत उपखंड अधिकारी निचलौल प्रवण कुमार मिश्रा ने बताया कि सोमवार की देर शाम को कार्यालय बंद कर सभी कर्मचारी अपने घर चले गए थे। देर रात अचानक एसडीओ कार्यालय से जुड़े रिकॉर्ड रूम में धुआं उठने लगा, जिससे कार्यालय के बगल में छत पर सो रहे लोगों ने सांस लेने में दिक्कत हुई तो उन्होंने इसकी जानकारी कर्मचारियों को दी, जहां आकर ताला तोड़ा गया। साथ ही दमकल विभाग को भी सूचना दी गई। जब तक आग पर काबू पाया जाता तब तक ज़्यादातर दस्तावेज जल चुके थे। उन्होंने बताया कि कमरे में रखा गया विधि वित्तीय वर्ष 2022-2023 तक के सभी रजिस्टर एवं पत्रावली, बिल रिसीविंग रजिस्टर और उससे संबंधित कागज़, डीपी रजिस्टर, न्यू कनेक्शन तथा का, कागज़, लोड रजिस्टर के कागज़ सहित कई अन्य जरूरी कागज़ जल चुके हैं। इसकी जानकारी मिलने पर अधिशासी अभियंता विपिन कुमार भी मौके पर पहुंचे और घटना की जानकारी ली।